बगवान दत महराज आप सबे के मनो कामना पूर्ण करें और आपके जिवन में चल रहे हर परिसानियों को दूर करें इसे कामना के साथ जुनागर और गिनारी के और से प्रदिब महता का जैगरुदार आज हम चर्चा करने वाले हैं 12 सितंबर 2022 से लेकर 18 सितंबर 2022 के बेच में सरासिवालों का साप्ताहिक रासिफल केसा रहेगा क्या परिस्तित्यों का दिर्मार हो रहा है शुब अशुब हर जानकारी जो हम आपको सेर करने वाले है तो आईए जानते हैं बेसरासी का साप्ता है रासी फल साप्ता की सरवात ग्याने 12 सितंबर से 18 सितंबर की बेज का समय बेसरासी वालों के लिए बिलकुल ही बेला जुला रहने वाला है इस हफ्ते में आपका ज्यादातर समय कार्यक्षेत्र से जुड़ी समस्याई सुलजाने में जाने वाला है हलाकि आप अपनी सुजबूज से सभी समस्याउ का हल निकालने में भी काम्याब रह पाओगे फिर भी इस दोरान आपको अपने सिनियर और जुनियर से अपिसिक सहयोग ना मिलने से थोड़े परेशान अवस्य रहेंगे पर इसका कोई खास प्रभाव आपके व्यवसाई पर या आप पर नहीं पड़ेगा आपका कारोबार अच्छा चलेगा और आप अपने लक्षों को हासिल करने में लगबग काम्या भी रहोगी बही सप्ता के मद्यभाग में किसी प्रभावी व्यक्ति से मुलाकात भी हो सकती है जिनके सयोग से आप बविश्य में कोई नई योजना भी शरू कर पाएंगे और साथ ही आप उनके सयोग से अपने कारोबार का बिस्तार भी कर पाएंगे अगर कोट कचरी से जुड़ा हुआ कोई मामला चल रहा होगा तो उसका भी निर्णय निश्जित है आपके पक्स में आ सकता है पर साथ में सप्ता के उतरार्द में अन्य के बरोसे पे कोई काम न छोड़े अन्यधा नुक्सान भी हो सकता है या समय अवदी में किसी भी प्रकार की फिजुल खर्ची से बज़ना होगा क्योंकि इस अप्ता में किसी भी बज़से पेशु की कमी हो सकती है तो अगर पास में पेशे पड़े होगे तो जरूरत के समय काम आ सकते है अगर जोग और करियर के लिहाज से देखा जाये तो आप कोई सकारतमक बदलाव भी जरूर कर पाएंगे जैसे कि अच्छी सेलेरी के साथ कोई और जगह जोग बदल सकते है तो आकर्शमिक धनलाब के भी योग बने हुए है जैसे कि सेर्वजार लोटे जैसे माध्यूम से भी लाब प्राप्त हो सकता है इस सब्ता कोई भी कार्य करने के लिए मंगलवार का दिन बहग जुब रहेगा तो आप उस मताबिक कोई बहत्वपन कार्य का आयोजन कर सकते है जो प्रेम में है उनके लिए 12 से 18 सितंबर का समय शामानिय बना रहेगा आप अपने पार्टनर शंग हशी खुशी पल बिता पाएंगे तो रोमास का भी लुपतले पाएंगे बही जो साधी सुदा है उनका भी बेबाहिक जिवन शुक्मई बना रहेगा जिससे आपके रोजमरा की जिन्गे में दूसरी जो समस्याई है उनको भी सुलजाने में आसानी रहेगी पर इस अपते आपको अपनी सेहत का बेसेज ध्यान रखने की भी अविश्यक्ता रहेगी इसे में आपने खानपार और दिन चरिया का सही में ध्यान रखे ताकि आपको कोई रोग अपने जपट में न रपाए जिससे कि आपका ध्यान आर्थिक बाबोतों से हट के कहीं और फोकस हो जाए क्योंकि आपके लिए नुक्सान दायक सिद्ध हो सकता है यही समय दोरान कर में किसी भी तरह की धार्मिक कार्यों का भी आयोजन हो सकता है जिन से पारिवारी माहोल भी अच्छा रहेगा चो लेखन आदी कार्यों से जुड़ी हुए है उनको यह समय में अपनी आई में बृद्धी नजराएगी संतान के स्वास्तियों को लेकर सचेत रहना होगा तो बाहन सुक में बृद्धी के भी योग बने हुए है तो यह था में सरासे का सापताहिक रासिफल दित्य महराज आपकी मनो कामना पूर्ण कहे यही हम कामना करते है जै गुरुदत जै गिनारी